नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको आप ही के सवालों से जुड़े हुए कुछ जवाब देने की कोशिश करेंगे और आपको ये बताएंगे कि APL और BPL के बीच में मुख्य अंतर क्या है, दोनों के बीच में डिफरेंसेस क्या हैं, किन लोगों को APL और BPL की श्रेणी में रखा जाता है, दोनों के लाभ क्या हैं। तो यहाँ पर हम आपको पूरी चीज़ें समझाने की कोशिश करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को आप एंड तक देखिए ताकि आपको भी इसके बीच में मुख्य अंतर समझ में आ जाए। तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको ये बताना चाहते हैं कि भारत के अंदर लोगों को उनकी इनकम, उनकी आय के आधार पर अलग-अलग कैटेगरीज में बांटा हुआ है, जैसे कि E W S category, L I G category, M I G category. तो इन्हीं कुछ कैटेगरीज में से एक है BPL और APL. अब आप लोगों के मन में ये सवाल ज़रूर उठता होगा कि APL और BPL आखिर हैं क्या। देखिए बहुत से लोग तो ये जानते हैं लेकिन कई लोग इसको जानते भी नहीं हैं। तो दोस्तों APL का मतलब होता है अबव पॉवर्टी लाइन, यानी कि गरीबी रेखा से ऊपर। अब गरीबी रेखा से ऊपर ये कैसे आप तय करेंगे? तो दोस्तों भारत सरकार ने एक आय की सीमा तय करी हुई है। अगर उस आय की लिमिट से अगर आप ऊपर आपकी इनकम है तो आप अबव पॉवर्टी लाइन के अंदर आते हैं, यानी गरीबी रेखा से ऊपर आते हैं। और वहीं BPL का मतलब जैसे कि बिलो पॉवर्टी लाइन है, गरीबी रेखा से नीचे, तो अगर इनकम आपकी जो उस निर्धारित सीमा से कम है तो आप बिलो पॉवर्टी लाइन के अंदर आते हैं। तो ये तो है इन दोनों का मतलब कि अब APL का मतलब होता है अबव पॉवर्टी लाइन, गरीबी रेखा से ऊपर, और BPL का मतलब होता है बिलो पॉवर्टी लाइन, यानी कि गरीबी रेखा से नीचे। अब ये कैसे आप तय करेंगे कि कौन से व्यक्ति गरीबी रेखा से ऊपर है और कौन से व्यक्ति गरीबी रेखा से नीचे? तो यहाँ पर सरकार ने एक और लिमिट तय करी है इनकम की। अगर आपके परिवार की वार्षिक आय, जी हाँ परिवार की, आपके अकेले की नहीं, पूरे परिवार की अगर सालाना आय सत्ताईस हज़ार रुपये से अगर अधिक है तो आप APL कैटेगरी के अंदर आएंगे। और अगर वहीं आपके परिवार की वार्षिक आय, सालाना आय सत्ताईस हज़ार रुपये से कम है तो आप BPL कैटेगरी के अंदर आते हैं। ठीक है, तो यही एक मुख्य अंतर है APL और BPL के अंदर। यही इनकम जो सत्ताईस हज़ार रुपये है, इसी के आधार पर लोगों को APL और BPL की श्रेणी के अंदर बांटा जाता है। अब हम आपको ये भी बता दें कि APL card, APL जो होता है वो सफ़ेद रंग का राशन कार्ड इशू किया जाता है APL कैटेगरी में आने वाले लोगों को, और BPL के कैटेगरी के अंदर जो लोग होते हैं उन्हें पीले रंग का राशन कार्ड इशू किया जाता है। अब आप में से ये भी ज़रूर सवाल उठता होगा कि दोनों में से कौन सा कार्ड ज़्यादा लाभकारी है, किसे ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। तो यहाँ हम आपको ये बताना चाहते हैं कि APL card की तुलना में जिन लोगों के पास BPL card होता है या BPL कैटेगरी के अंदर जो लोग आते हैं उन्हें ज़्यादा लाभ मिलता है। समय समय पर जो सरकार की तरफ से स्कीम्स या योजनाएं जो आती हैं, जैसे कि आपने बहुत सारी स्कीम्स के बारे में सुना भी होगा, तो जैसे जनगणना लिस्ट के आधार पर जो BPL लिस्ट जो होती है, BPL के लिस्ट में जो जिनका नाम होता है या BPL के कैटेगरी में जो लोग आते हैं उन्हें ज़्यादा लाभ दिया जाता है क्योंकि वो गरीबी रेखा से नीचे होते हैं। उनके मुकाबले APL वाले लोगों को थोड़ी कम सुविधाएं मिलती है। लेकिन ये दोनों ही कैटेगरीज काफ़ी, इन दोनों में काफ़ी सुविधाएं देने की कोशिश की जाती है। तो दोस्तों ये जानकारी आप लोगों के लिए थी। ये जानकारी आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है, आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फायदा भी उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।